ओ साथिया, तुने भोगा दिया नहीं हाथ उठाती, मगर इसे खुलना की छोड़ा है पुरे घर में संभाल के रखे ना, खुलना की छोड़ा में तुमार इतनी हिम्मत बहुत हो क्या है हाथ मत उठा ये गाएंदा मुझ पर, बहुत ज्यातियां बंदाश कर चुकियों मैं आपकी, अगर आएंदा इसी जुरत भी कीना मुझ पर हाथ उठाने के तो मुझ से बुरा कोई नहीं होगा फला जबान को लगाम दो, बोली जारी हूँ, बोली जारी हूँ, क्या हो गया तुमें उसी लहजे में बात करें, जिसे बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी यही जबान समझा क्याना आपकी बेटी को हर वेक्त इस घर में मेरे इंसल्ट होती रहती है, लेकिन अब मैं और परदाश नहीं करूँगे अपनी पेश्जती हमजा को आने दो, वो ही तुमें समझाएगा ले, आ गया हमजा, जो शिकायत लगानी न उनके सामने लगा है, उनको भी तो पता चले कि सारा दिन मेरे साथ आप दोनों करती ही आ है क्या होगे, किस बात का शोर मचा हुआ है यह तो आप अपनी बेहन से ही पूछे, जिसको तमाशे लगाने की आदत है हमसा समझाओ अपनी बीवी को, कि मेरे परताश का इंतिहान मत ले, बड़ा मैं बहुत पूरी पेशा हूँगी तो पहले क्या नहीं होता यहां पे हर लम्हा हर वक्त मेरी पेशती की जाती है इस घर में, एक सिकिंग साकून का नहीं है फलक, रूम में चल अंदर चल के बात करते है मैं कहीं नहीं जारी, जो पात होगी, यहां होगी जिस दिन से इस घर में शादी करके रही हो, एक दिन इनोंने मुझे सकून का गुजारने नहीं दिया आप खुद तो पुर्स देले जाते हैं, हर वक्त बाते सुनाई जाती हैं मुझे अब जो बात होगी, आप के सामने होगी, यहीं होगी फलक, बस, बत्तमीजी मत करो क्या बस करूँ मैं, मसला इनको एना मेरे साथ तक यहां है यहीं आप तैने क्यों नहीं जाते हैं, यहां से अपने घार चेलीजे, मुझे भी सकून से मेरे घर में रहने तो और खुद भी अपने घर में जाकर रहे हैं अब तुम्हारे मुझे ने एक लवज ना निकले हैं, बढ़ना मुझे से बुरा कोई नहीं होगी कब से मैं तुम्हें समझाने की गोश्च करूँ, तुम्हारे समझ में नहीं आ रही तुम अभी और इसी वक्त, बज्जों से और ममा से माफी मुझे किस बात की माफी? जब मैंने कुछ गलत किया ही नहीं है तो माफी की इस बात की मांगू मैंने तुमसे कहा न अभी और इसी वक्त इन दोनों से माफी मांगा वरना वो रहा दर्वाजा तुम जा सकते आपको अंदाजा है आप क्या कह रहे हैं मुझे इस गर से जाने को कह रहे हैं आप तो अफिस से ले जाते हैं उसके बाद की दोनों जो मुझे पॉफिस सुनाती है जो इंसर्ट करती है अपको अंदाजा भी है मुझे पूरा अंदाजा है मेरी फैमिली तुमार साथ ऐसी बत्तमीजी नहीं कर सकती जाजी तुमने की है इसलिए अभी और सीव इंसर्माफी मंगू मांदाफी मांदाफी मांदा आपको नहीं आपको नहीं नहीं तुम्साइब मांदाफी सोरी फ़ल मैं बहुत ज़्यादा हाइपर हो गया था लेकिन तुम्हें भी बात करने से पहले सोच रहा चाहिए था आज तक किसी ने बज्जों से इस तरह घर में बत्तमीजी नहीं कि आप पर जितना मान था जितना भी गरूर था मुझे हाज आपने तोड़ दिया आज मुझे एसास हुआ कि इस घर में पड़ी किसी बेजान चीज जैसी हूँ मैं जिसकी कुई वुकत नहीं है जिसका दिल चाहेगा आकर जलील करके चला जाएगा और मैं कुछ नहीं कह सकती है क्या फर्क पड़ता है तुम भी तो इस बात को समझो तुमारा इस तरह से बच्चों के साथ बत तमीजी करना मेरे लिए मसले क्रियेट कर रहा है और जो वो लोग मेरे साथ सुलूक करते हैं उसके बारे में क्या ख्याल है आपका वो चाहे जैसा मरसी मेरे साथ सुलूक करते रहे उनसे कोई पूछने वाला नहीं हाँ मगर मैंने कही जबाब दे दिया तो मुझ पर हाथ उठा दिया जाएगा तो बात करने का तरीका होता है फ़नक अगर तुमें उनसे कोई प्रॉब्लम थी तो तुम मुझे कहती मैं उनसे बात कर लेगा तेकिन इसका मतलब हर्गिस नहीं है कि तुम उनसे बत्तमीजी करो उनसे घर से निकल जाने का कहतो यह मैं अरगिस बरदाश्ट नहीं करूँगा और आइंदा के लिए अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बतो बच्चों या मॉमा से कोई बत्तमीजी नहीं कर दो इस ख्याल रखना है इस बात अगर कोई बत्तमीजी नहीं कर दो फलक तुम चाहती हो कि तुम्हारी बेटी तुम्हारे पास आजाए क्या मतलब क्या कहना चाहते हैं तुम्हारी बेटी तुम परिशान उन्हों उसके लिए बहुत तुम चाहती हो कि वो तुम्हारे साथ आके रहे इससे खुशी की बात क्या होगी यही तो चाहती हूँ मैं कि मेरी बच्ची इलहाम मेरे पास रहे मेरे साथ रहे लेकिन हमजा आप तो जानते हैं न आंटी और बच्चो कभी नहीं मानेंगी वो मेरा मसला है वो मैं देख लूँगा और जो कभीर के पास मेरे सिगनेचर डॉकुमेंट्स है उनमें साफ साफ लिखा है कि मैं इलहाम की कस्टेडी उसको दे रही हूँ और बाद में क्लेम नहीं करूँगी वो तुम मुझ पर छोड़ दो मैं जानू और वो पेपरस मैं अलाम को लाँगा तुमारे पास ची के कीन नहीं आ रहा हमजाब सच क्या रहा है न बिल्कुर मैं आज ही लॉयर से बात करता हूँ वो कल केस फाइल करते है फलके तुमारा कानूनी हाग है और कबीर तो क्या कोई भी तुमारी बेटी को तुमसे दोड़ने रख सकता तुमस का प्यार हो बहर चीद उसके लिए करो ने ने पी कोई जिंदगी थी अपनी मर्जी से ने जिंदगी को दानना चाहती थी और बैसे पे उसे में एकेली के उलादी ये कभी एक ये भी बेटी है वो तो बहुत सब्छान है उसे और अगर आपनों बुझे भी नहीं संबल दी न वो तो जिस तर अन्हें उसे चोड़ कर आएगी न आपनों भी चोड़ने और अगर आपनों भुझे नहीं तो बहुत चैनी जाविए उसे चोड़ने तो ताहों का खियार रुए पुपनी तरू बड़ा रूस पुपनी तरूस पुपनी तो भें वोम भी तो तो पुपनी तो झाली आपनों पावल, वो भी नहीं सुपना है अब कितने स्कूल से रह रहे थे सब कुछ ठीक हो गया था रुखिए तुम्हें मैंसे वादा करें हम इल्हाम को फलक के पास नहीं देटे हैं कैसी बातें करी हो नवाल इल्हाम हमारी बेटी है फलक की फितरत से मैं अच्छी तरह वाकिफ हूँ चाहे कुछ भी हो जाए मैं लानुको फलक के पास नहीं जाने दूँगा ओके तुम्हें पता नहीं को मुझे बहुत तैर लग रहे अगर कौर्ट ने लावी कस्टडी फलक को दी दी तो हम क्या करेंगे सब कुछ नहीं होगा मैं हूँ नहीं मुझे पर भरोसा रखो ऐसा होने नहीं दो चाहे कुछ भी हो जाए मैं लान को फलक के पास बुझाने दो ट्रस्ट मी